जे स्री किर्ष्णा राधे राधे आप सभी को गनेश चतुर्थी की हार्दिक सुपकामनाएं। आज के हमारे इस वीडियो में हम आपके लिए गनेश चतुर्थी की चार पोरानिक एवं प्रचलित कथाए लेकर आए हैं। संकष्टी गनेश चतुर्थी ब्रत करने से घर पडिवार में आ रही विपदा दूर होती है। कई दिनों से रुके मांगली काड़िय संपन्ना होते हैं तथा भगवान स्री गनेश असिम सुखों की प्राप्ति कराते हैं। मा की किसी भी चतुर्थी के दिन भगवान स्री गनेश जी के पूजा के दोरान संकष्टी गनेश चतुर्थी ब्रत की कथा पढ़ना अथोह सुनना जरूरी होता है। इस से संबंधी चार कथाए प्रचलित है। पहली कथा पौरानिक एबं प्रचलित स्री गनेश कथा के अनुसार एक बार देवता कई विपदाओं में घिरे थे। तब वह मदद मांगने भगवन सिव के पास आएं। उस समय सिव जी के साथ कार्तिके तथा गनेश जी भी बै पूछा कि तुम में से कौन देवताओं को कष्टो का निवारन कर सकता है। तब कार्तिके और गनेश जी दोनों ने ही स्वयं को इस कार्ये के लिए सक्षम बताया। इस पर भगवान सिव जी ने दोनों की परिक्षा लेते हुए कहा कि तुम दोनों में से जो सबसे पहले पिर्थिवी की परिक्रमा करके आएगा ओही देवताओं की मदद करने जाएगा। भगवान सिव के मुक से या वचन सुनते ही कार्तिके अपने बाहन मोर पर बेटकर पिर्थिवी की परिक्रमा के लिए निकल गये। परंतु गनेश जी सोच में पड़ गये कि वह चुहे क के उपर चढ़कर सारी पिर्थिवी की परिक्रमा करेंगे तो इस कारिये में उन्हें बहुत समय लग जाएगा। तब ही उनहें एक उपाई सुझा। गनेश जी अपने इस्थान से उठे और अपने माता-पिता के साथ बार परिक्रमा करके बापस बेठ गये। परिक्रमा करके लोटने पर कार्ति के स्वयम को बिजेता बताने लगे तब सिव जी ने श्री गनेश से पिर्थिवी की परिक्रमा ना करने का कारण पूछा तब गनेश जी ने कहा माता पिता के चरणों में ही समस्त लोक है यह सुनकर भगवान सिव ने गनेश जी को देवताओं के संकट डूर करने की आग्या दी इस प्रकार भगवान सिव जी ने गनेश जी को आसिरबात दिया कि चतुर्थी के दिन जो तुम्हारा पूजन करेगा और रात्री में चंद्रमा को अर्ग देगा उसके तीनों ताप यानी देहिक ताप, देविक ताप तथा भोतिक ताप दूर होंगे इस ब्रत को करने से ब्रत धारी के सभी तरह के दुख दूर होंगे और उसे जीबन के भोतिक सुखो की प्राप्ति होगी चारो तरप से मनुष्य की सुख संबृध्धी बढ़ेगी पुत्र पोत्रादी धन एसुरय की कमी नहीं रहेगी आईए आप स्रवन करते हैं गनेश चतुर्थी ब्रत की दूसरी कथा एक समय की बात है राजा हरिच चंद्र के राज्य में एक कुमार था वो मिट्टी के बरतन बनाता लेकिन वे कच्चे रह जाते थे एक पुजारी की सलापड उसने इस समयसा को दूर करने के लिए एक छोटे बालक को मिट्टी के बरतनों के साथ आवा में डाल दिया उस दिन संकष्टी चतुर्थी का दिन था उस बच्चे की मा अपने बेटे के लिए परिसान थी उसने गनेश जी से बेटे की कुसलता की पार्थना की दूसरे दिन जब कुमार ने सुबह उठकर देखा तो आवा में उसके बरतन तो पक गए थे लेकिन बच्चे का बाल बाका भी नहीं हुआ था वो डर गया और राजा के दरवार में जाकर सारी घटना बताई इसके बाद राजा ने उस बच्चे और उसकी मा को बुलुआया तो मा ने सभी तरह के बिगनों को दूर करने वाली संकष्टी चतुर्थी का बर्णन किया इस घटना के बाद से महिलाय संतान और पडिवार के सोभाईगय के लिए संकष्ट चोट का ब्रत करने लगी गनेश चतुर्थी की तीसरी कथा एक समय की बात है कि विश्टनु भगवान का विवाह लक्ष्मी जी के साथ निच्चित हो गया बिवाह की तेयारी होने लगी सभी देवताओं को निमंतरन भेजे गएं परन्तु गनेश ची को निमंतरन नहीं दिया कारण जो भी रहा हो अब भगवान विश्टनु की बरात जाने का समय आ गया सभी देवता अपनी पत्नियों के साथ बिवाह समारों में आये उन सबने देखा की गनेश ची कहीं दिखाई नहीं दे रहे हैं तब उए आपस में चर्चा करने लगे की क्या गनेश ची को नहीं निवता है या स्वयम गनेश ची ही नहीं आये है सभी को इस बात पर आच्रे होने लगा तब ही सबने बिचार किया कि विस्नु भगवान से ही इसका कारण पूछा जाए विस्नु भगवान से पूछने पर उन्होंने कहा की हमने गनेश ची के पिता भोलेनात महादयो को निवता भेजा है यदि गनेश ची अपने माता पिता के साथ आना चाहते हैं आजाते अलग से निवता देने की कोई आवसकता भी नहीं थी। दूसरी बात यह है कि उनको सवामन मूंग, सवामन चावल, सवामन घी और सवामन लड़ु का भोजन दिन भड में चाहिए। यदि गनेज जी नहीं आएंगे तो कोई बात नहीं। दूसरे के घर जाकर इतना सारा खाना पीना अच्छा भी नहीं लगता। इतनी वर्ता कर ही रहे थे कि किसी ने एक सुझाव दिया। यदि गनेज जी आ भी जाए तो उनको द्वारपाल बनाकर बेठा देंगे कि आप घर की याद रखना। आप तो चुहे पर बेठकर धीरे धीरे चलोगे तो बाराप से बहुत पीछे रह जाओगे या सुझाव भी सबको पसंद आ गया। तो विस्नु भगवान ने भी अपनी सहमती दे दी। होना क्या था कि इतने में गनेज जी उहां आ पहुचे और उन्हें समझा भुजा कर घर की रखवाली करने बेठा दिया। बाराप चल दी। तब नारज जी ने देखा कि गनेज जी तो दरवाजे पढ़ी बेठे तो वे गनेज जी के पास गयें और रुकने का कारण पूछा। गनेज जी कहने लगे कि विस्नु भगवान ने मेरा बहुत अपमान किया है। नारज जी ने कहा कि आप अपनी मुसक सेना को आगे भेज दें। तो वह रास्ता खोद देगी जिससे उनके बाहन धर्ती में ध जाएंगे तब आपको सनमान पूर्बग बुलाना पड़ेगा। अब तो गनेज जी ने अपनी मुसक सेना जल्दी से आगे भेज दी और सेना ने जमिन पोली कर दी। जब बरात उहां से निकली तो रथो के पहिये धर्ती में धस गये। लाग को सिस करे परनतु पहिये न निकले बलकि जगा जगा से तूट गये। किसी की समझ में नहीं आ रहा था कि अब क्या किया जाए। तब तो नारज जी ने कहा आप लोगों ने गनेज जी का अपमान करके अच्छा नहीं किया। यदि उन्हें मना कर लाया जाए तो आपका कार्य सिध्धा हो सकता है और या संकर टल सकता है। संकर भगवान ने अपने दूत नंदी को भेजा और वे गनेज जी को लेकर आए। गनेज जी का आदर सन्मान के साथ पूजन किया तब कहीं रठ के पहिये निकले। अब रठ के पहिये निकल को गएं परंतु वे तूट फुट गएं तो उन्हें सु गनेज जी की बंदना मन ही मन करने लगा। देखते ही देखते खाटी ने सभी पहियों को ठीक कर दिया। तब खाटी कहने लगा की हे देवताओ। आपने सर्वपर्थम गनेज जी को नहीं मनाया होगा और ना ही उनकी पूजन की होगी। इसलिए तो आपके साथ ये संकट आया। हम तो मूडक अज्यानी हैं फिर भी पहले गनेज जी को पूछते हैं उनका ध्यान करते हैं आप लोग तो देवताओन हैं फिर भी आप गनेज जी को कैसे भूल गएं अब आप लोग भगवान स्री गनेज जी की जय बोल कर जाएं तो आपके सब काम बन जाएंगे और कोई संकट भी नहीं आएगा ऐसा कहते हुए बरा तुहां से चल दी और विस्नु भगवान का लक्ष्मी जी के साथ बिबा संपर्न करा के सभी सकुसल घर लोटाएं हे गनेज जी महराज आपने विस्नु भगवान की जैसे साड़े कार्य सिध्ध कीए वैसे सब का सिध्ध कीजिए बोलो गजानन भगवान की जै आएए आप सरवन करते हैं गनेज चतुर्थी ब्रत की चोधी कथा स्री गनेज चतुर्थी ब्रत की पोरानी कथा के अनुसार एक बार भगवान सिव तथा माता पार्वती नर्मदा नदी किनारे बैठे थे उहां माता पार्वती ने भगवान सिव जी से समय वेतित करने के लिए चोपट खेलने को कहा सिव जी चोपट खेलने के लिए तेयार हो गए हैं परन्तु इस खेल में हार जीत का फैसला कोन करेगा या प्रसना उनके समक्ष उठा तो भगवान सिव ने कुछ तिन के एकत्रित कर उसका एक पुतला बना कर उसकी प्रानपतिस्था कर दी और पुतले से कहा बेटा हम चोपट खेलना चाहते हैं परन्तु हमारे हार जीत का फैसला करने वाला कोई नहीं है इसलिए तुम बताना कि हम दोनों में से कौन हारा और कौन जीता उसके बाद भगवान सिव और माता पारवती का चोपट खेल सुरू हो गया यह खेल तीन बार खेला गया और सैयोग से तीनों बार माता पारवती ही जीत गई खेल समाप्थ होने के बाद बालक से हार जीत का फैसला करने के लिए कहा गया तो उस बालक ने महादेव को बिजयी बताया यह सुनकर माता पारवती क्रोधित हो गई और क्रोध में उन्होंने बालक को लंगड़ा होने कीचट में पड़े रहने का स्राप दे दिया बालक ने माता पारवती से माप ही मांगी और कहा कि यह मुझसे अज्यानता बस ऐसा हुआ है मैंने किसी दिर्स भाब से ऐसा नहीं किया बालक द्वारा छमा मांगने पर माता ने कहा इहां गणेश पूजन के लिए नाप कैन्याय आएगी उनके कहे अनुसार तुम गणेश ब्रत करो ऐसा करने से तुम मुझे प्राप्त करोगे यह कहकर माता पारवती सिव के साथ केलास परबत पर चली गई एक बर्स के बाद उस इस्थान पर नाप कैन्याय आई तब नाप कैन्यायों से स्री गनेश के व्रत की बिधी मालूम करने पर उस बालक ने 21 दिन लगातर गनेश जी का व्रत किया उसकी सर्धा से गनेश जी परसन्ना हुए उन्होंने बालक को मनवांचित फल मांगने के लिए कहा उस पर उस बालक ने कहा हे विनाइक जी मुझ में इतनी सक्ती दीजिये कि मैं अपने पैरों से चल कर अपने माता पिता के साथ केलास परबत पर पहुँँ और वे या प्रसन्ना हो तब बालक को बर्दान देकर स्री गनेश जी महराज अंत्रधान हो गये हैं इसके बाद वो बालक केलास परबत पर पहुँच गया और केलास परबत पर पहुँचने की अपनी कथा उसने भगवान सिव जी को सुनाई चोपट वाले खेल के दिन से ही माता पारवती सिव जी से विमुख हो गई थी अद्देवी के रुष्ट होने पर भगवान सिव जी ने बालक के कहे अनुसार 21 दिनों तक स्री गनेश का ब्रत किया इस ब्रत के प्रभाव से माता पारवती के मन में भगवान सिव जी के तब यह ब्रत विधी भगवान संकर ने माता पार्वती को बताई यह सुनकर माता पार्वती के मन में भी अपने पुत्र कार्तिके से मिलने की इच्छा जागलित हुई तब माता पार्वती ने भी 21 दिन तक स्री गनेश का ब्रत किया तथा दुर्वा फूल और लड़ों से गनेश जी का पूजन अर्चन किया ब्रत के 21 दिन कारती के स्वयम माता पार्वती जी से आ मिलें। उस दिन से श्री गनिश चतुर्थी का ये ब्रत समस्त मनोकामनाओं की पूर्ती करने वाला ब्रत माना जाता है। इस ब्रत को करने से मनुस्य के सारे कष्ट दूर होकर मनुस्यों को समस्त सुक सुविधाये प् दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक सेर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कॉमेंट बॉक्स में स्री गनेश जी की जय जरूर लिखें